हलो फ्रेंड आज मैं आपको दिखाती हूँ अपने बाटा लिली का प्लांट इसमें देखें दो तरह के प्लांट हैं एक वाइट और एक पिंग कलर का देखें पिंग कलर के पत्तों में और वाइट कलर के पत्तों में बहुत अंतर है यह देखें यह है पिंग कलर का जो की र सबसे पहले मैंने इसको एक प्लास्टिक के बरतन में लगाया हुआ है आप प्लास्टिक के में भी लगा सकते हो और कोई मिट्टी का बरतन हो आप उसमें भी लगा सकते हो आप ये देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ है अभी कुछ दिन बाद ये multiply करने लायक हो जाएगा आसानी से multiply भी हो जाएगा और मैं इसमें से निकाल के इसे बड़े टब में रख दूँगी क्योंकि ये plant छोटा है छोटे में इसकी growth इतनी अच्छी नहीं हो पाएगी जितना की बड़े में तो मैं इसको बहुत जल्दी इसमें से निकाल दूँगी दिखिए मैं आपको निकालना भी दिखा देती हूँ कि मैंने किस तरह से निकाल कर इसको इसमें रखा हुआ है आपको इसकी roots भी दिखा देती हूँ कि किस तरह से इसकी roots होई है देखिए बहुत जल्दी मल्टिप्लाई हो जाता है मैं अपनी एक प्रेंड के यहां से लाई थी और इसमें देखें रूट्स आप देख सकते हैं कितनी अच्छी रूट्स निकली है यह देखें और मैं इसको डारेक्ट ऐसे ही इसमें रख देती हूं क्योंकि इसमें मेरा अल्रेडी मिट्टी और सभी चीज है आप इसकी ग्रोध देखें कितनी अच्छी रूट्स होई है तो फ्रेंड इसको लगाना बहुत आसान है आप कहीं से भी ले सकते हो मल्टिप्लाई हो जाता है और बस केर इसकी यही है इसका पानी आपको बहुत 15 दिन में कभी कभी शुरू शुरू में तो 8 दिन के अंतराल में आपको इसको चेंज करना पड़ेगा जब तक आप पानी चेंज नहीं करेंगे इसको फ्लॉबर नहीं आएगी और अच्छी फ्लॉबरिंग के लिए आपको डियेपी डालना होगा आप डियेपी की मातरा इसमें डाले ज़्यादा नहीं डालनी हैं बस 8-10 दाने डालने हैं जिससे आपकी ये ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो जाएगी मैं अब आपको दिखाती हूँ मेरे वाइट वाले में कई कलियां आ चुकी है लेकिन मैं किसी कारण वर्ष इसमें पत्ते नहीं मैंने ये चेंज नहीं किया पानी तो इसके ग्रोथ खराब हो गई और इसमें कलियां भी गलनी स्टार्ट होगी तो फ्रेंट्स ये देखे मेरा बाटर लिली को प्रेंट अगर आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब की जगा बाई प्रेंट्स